हे चलो यार आज बनाते हैं हैंडसमली ब्यूटीफुल कृष्णा लिटरली मेरी फिंगर के साइज़ के कलर ट्यूब्स के साथ।
वो भी तो फिर
वेट किस चीज़ का? चलो यार करते हैं स्टार्ट। हरे कृष्णा नाम के साथ। कहा जाता है कि कृष्णा जी बहुत बहुत ब्यूटीफुल थे। एक बार स्वयं कामदेव ने जब उनको देखा तो वो बेहोश हो गए। वो भी कृष्णा जी की ब्यूटी को देखकर। स्ट्रेंज बात ये है कि कृष्णा जी इतने सांवले और काले होने के बाद भी इतने सुंदर दिखते थे। अनलाइक आजकल के जमाने में जैसे कि काले और सांवले लोगों को तो देखा ही नहीं जाता। पर देखा जाए तो कृष्णा जी ने बहुत सालों पहले ही एक स्टीरियोटाइप तोड़ दिया कि सिर्फ़ गोरे होना ही सुंदर होना नहीं होता। मुझे पता है कि मैं कोई भी painting krishna ji जितनी सुंदर नहीं बना सकती, पर ये painting पूरी होने के बाद मुझे ऐसा फील हुआ कि मेरी painting में ही krishna ji इतने सुंदर लग रहे हैं तो रियल में कितने सुंदर होंगे। फ़िलहाल हम लोगों को ये सौभाग्य तो प्राप्त हो नहीं सकता, but all we can do is chant his name and meditate upon him, जिससे शायद हम अपनी इमेजिनेशन में ही उनकी रियल छवि का अनुभव कर सकें। मैं तो हर दिन सुबह और शाम भगवान जी का नाम ही लेती रहती हूँ। क्या आप लोग भी मेडिटेशन करते हैं? मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मुझे नहीं पता कि ये बात सच है कि नहीं, पर मैंने ये सुना है कि जब जब आप krishna ji का नाम लेते हो या उन्हें याद करते हो, पुकारते हो, उतनी ही बार krishna ji भी आपका नाम लेते हैं और आपको स्मरण करते हैं। यही बात सोच सोच के कई बार जब मैं krishna ji को याद करती हूँ तो मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं मैं सोचती हूँ और उनसे पूछती भी हूँ, क्या krishna ji आप भी मुझे याद कर रहे हैं या फिर मेरा नाम ले रहे हैं?
और
वेल, सच कहूँ तो मुझे भी नहीं पता, बट रियली ये सब सोच के इतनी खुशी मिलती है, उनको बहुत शांति मिलती है।
मन
क्या ये कहानियाँ सिर्फ मैंने सुनी है या आप लोगों ने भी? अगर सुनी है और आपको कोई और स्टोरी पता है तो प्लीज मुझे बताना। ये सब सुन के और इन सब चीजों के बारे में जान के बहुत अच्छा लगता है। तो चलो मेरी भावनाओं के साथ यहाँ पे मेरी painting भी कंप्लीट हो गई है। अब आप खुद ही देखो कि painting कितनी सुंदर बनी है, एकदम krishna ji के रिफ्लेक्शन की तरह। अगर आपको painting अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। चलो आप मेरी painting को डिफरेंट एंगल से देखो। अब मैं चलती हूँ और मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, हरे कृष्णा।